सबसे पहले हमने किया देखा ओंडे ट्रेंड देखा और 15 मीं टाइम फ्रेम में और कॉन्फोर्मेशन मिला मुविंग एपरेज के बिलो में जो ट्रेडिंग जोन के बिलो और सेंटल पीबोट के बिलो है तो हम प्रोपार एसल के साथ आमने ट्रेट्स लिए प्रिवियास डे इन थाउजन केपिटल को स्तिमाल करते हुए हम यहां पर करेंगे ट्रेड इसकालपिंग करेंगे बिसिकली सिंगल लॉट के साथ तो आए सबसे पहले हम यहां पर वान डे टाइम फ्रेम में चार्ट देखेंगे आज अब बिलो है तो प्राइज एक्षिन जो है वो पाफोमेंस बिल्कुल पसंद नहीं है मांकेट को देट सब्सक्राइब देखें यहां पर फिट जून देखें ओपेंगे बिल्कुल एक बेस में प्राइस का सब्सक्राइब करेंगे चलो एक इंदा मनी कॉंट्राक्ट को लेते हैं कितना था 473 एक मिनिट के अंदर इसने बढ़िया मूब दे दिया और मैं टॉप में बाई कर चुका हूं इतना लॉसेज दिख रहा है जब मैं एनलाइज कर रहा था तो यहां पे था 473 90 का सबस्ता अभी कहना इसमें प्लेस करो तो बड़ा हो जाएगा बट वो तो कर नही यह ऐसा नहीं करना था यहां पर जैसे कि 519 थोड़ा रिट्रेस की इंतेजर करना चाहिए था एक गलती है मत करो वेट कर लो ठीक है जो मैं गलती कर रहा हूं आपको नहीं करना चाहिए यह सब्सक्राइब लेना है ताकि स्टॉप लॉस छोटा हम राख पाए साभी आहां पर हम मुविंग अवरेज के बीलो स्टॉप लॉस प्लेस कर देंगे ताकि अगर हीट कर जाए जो एक्जिट कर लेंगे हलां कि ट्रेंट भी इसे हो सकते फिर से ओके देखिए कर चुका एसे लिट क्या ही करें इसल के बिना तो हम पूजीशन में बने भी नहीं रह सकते अ हम यहां पर इनिसिएट करेंगे सेकेंड ट्रेट की है 583 तो इसने लगा दिया है और यह भी ब्रेक डाउन कर रहे है कि चलो लेट्स मेक इट काईस मैंने फीच से बना चुका हूं और स्टॉप लॉस एगेन यहां पर फाइफ हंड्रेट टेन क्या स्पास होगा इस मैंने अभी 30-40 पॉइंट का स्टॉप लॉस ले रहा हूं और दोनों पोजिशन से यहां पर 800 करके अच्छा का सा लॉस हो चुका है सब्सक्राइब दोनों ट्रेड्स में यहां पर इसल गया पता नहीं यह मार्केट किस तरह की मोमेंटम कर रहे हैं फाइप ओन थ्री क्या सब्सक्राइब कर रहा है इस ओके अभी हम थोड़ा इंटेजर करते हैं रुपा डिरेक्शन की देन हम यहां पर बनाएंगे और यहां पर ब्रेकडाउन किया और 700 उपाइब करने के बाद मैंने दो बार को सब्सक्राइब कर ड corresponds बनाऊंगा थोड़ा स्लाइडली यहां पर लिमिट लगा के रखते हैं 618 यहां पर देखे एक बनाया बेस बनाने के बाद ब्रेकडाउन कर रहा है अगर इस लेवल की ब्रेकडाउन हो जाते तो बड़ी आप हॉल देखने को मिल सकता है छोटा सारे ट्रेस अगर आते हैं तो बटन करते हो अन जस्ट वन क्लिक और हो जाएगा स्क्राइब यह सिंगल लॉटी है इसा नहीं कि मैं हाप को अंटीडी बूख कर लूँ अभी हम असल को करते हैं प्लेस्ट ऑके बड़ी आम मूब दे रहा है अभी आपके फाइनली ब्रेकडाउन कर रहा है और अब मैं यहां पर इस्टाप लॉस को डिलीट कर रहा हूं और जस्ट वान क्लिक में मैं स्काड़ आप करूंगा और ते देखो मुझे 600 सम्थिंग प्रॉपित हो रहा था नाव लेट्स क्लोज एट एक बार क्लोज करते हैं बड़िया प्रॉपित हम अल्रडी बुक कर चुके हैं यहां पर इसकाड़ और एजी लिस्टाप लॉस को ड्रैग करके कहीं पर भी ड्रॉप भी कर सकते हो यह धनका डर्मिनल है यह कोई मिंटें चार्ज भी नहीं और ब प्रॉपिट हो रहा था वाट उस पोजिशन पर हमने एक जेड नहीं कर पाया अभी देखें तो हमने एनलाइज कैसे की हलाकि अभी भी हमने प्रॉपिट में नहीं है बट देखो लॉस भी तो हमने कॉबर कर चुके है ना सबसे पहले हमने क्या देखा और 15 मीं टाइम फ्र प्रॉपिट में आ चुके है यहां पर देखें प्रिवेस डे की क्लोजिंग को ब्रेक करके निचे की तरह पार है और यहां पर सापोर्ट का मिलेगा और फाइफ अंडेट का यहां पर रूम है 500-400 पॉइंट तो अब हम 46700 थोड़ा रिट्रिस होने दो फिर हम सोचेंगे यहां पर इंडिये सरकर बना रहे हैं फिर भी देखो मांकेट का हाल क्या है क्योंकि लोगों का एक्स्पेक्टिशन जो था ना कि फूरंडेट का सपास यहां पर सीट मिलेगा इंडिये को जो आइसा नहीं हुआ तो भी मांकेट इतना क्रास कर रहा है ओके रिट्रेस ले रहा था अभी मैं कहां पर रखो लेट से और एक्जिक्टिशन प्राइस प्राइस त्री हंडेड नाइनटी टू इंडाउन बड़ा लॉस तो नहीं लेंगे इस्ट वन क्लिक में कर देंगे इसकार डॉप या फिर एसल को प्लेस करने तो 336 बिलो या 332 कि आसपास अम एसल को प्लेस करते हैं थोड़ा बड़ा एसल है रखना पड़ेगा आइसा नहीं कि इतना बड़ा ही एसल लेंगे हो सकते कि उससे पहले भी एक्जिट कर दे सिचिएशन को देखते हुए चलो अभी में इसल को ट्रेल कर दूंगा देखिए यहां अब तक यहां तक अभी फिलाल में इसल को ट्रेल कर दिया 139 का असपास अभी हो रहा है प्रॉफिट बड़ा में टाइम प्रेम में देखते हैं प्रिविएस टे जो लो है 46,080 लेट सी यहां पर देखें बड़ी कंडल के त्रूंग हो चुका एसलेट एंड लेट में सो यू कितना लॉसस वा 481 रूपीज लॉस्ट बॉक फॉम था नंबर ट्रेड चले मांकेड वेसी के लिए यहां पर एक बेस बनाने की कोसिस कर रहा है इस जोन पर इस वान 46,900 इसको सिलेक्ट करते हैं चले यहां पर बड़ी यह रिट्रेस तो मिल रहा है 417 के असपास मैं एक लिमीट अडर प्लेस कर दिया करते हैं इसली ड्रैग करके मैंने हाँ पर एक्जीकूट करा दिया ओके इस गॉइंग डाउन तो मैं स्टॉप लॉस्ट के असपास थोड़ा सा अबब 374 कि चलो इसली चाट के ओपर एसल प्लेस्ट हो जाते हैं सो लेट सी देखें मैं अभी भी ब्यारी सी और पूट में पोजिशन बना रहा हूं ऑवरल जो मेरा प्रेडिक्शन ओब्यारी से दस लॉस को लिमिट करते हैं ओके हो चुका यह से लेट 329 तो का चुका चलो लेस्ट बाइब और यह मेरा लास्ट पूजिशन है जो भी होगा मैं आपको दस मिर्ट के बाद मिलता हूं मोबाइल स्कीन में में पेनेल दिखाने की कोसिस करूंगा बढ़िया प्रॉफिट मिल रहा है और राइट नाव आम गूंग टू लॉस्ट पोचिशन ओके तो अभी मैं आपको दिखाता हूं कि अभी हमरा प्रॉफिट कितना बन गया है और यहां पर चार्ट आपको दिखाना चाहूंगा यह देखिए दस बज के नाइन मिनिट पे मैंने 437 पे एंट्री लिए और उसके बाद 313 पे मैंने एंट्री लिया था और अभी अबाउट 500 के असपास एक्जिट की और अभी देखिए उससे भी एबब 90.100 पोइंट यहां पर देखो 5 ट्रेट्स हो चुका है हमारे डान और 1368 रोपेज हम यहां पर बना चुके प्रॉफिट चार्ट जिस इतना जाएगा एप्प्रोक्स 500-500 के असपास चार्ट जाएगा फिर भी हम यहां पर 10,000 के इस्तेमल करते हुए यहां पर हम 700 के असपास पास कैसे इंट्रि लेता हूं तो मैं आपको अल्रेडी बता चुका हूं सबसे पहले आप अंदमें टाम फ्रेम में ट्रेंड आइटेंडिफाइगा करो ट्रेंड अगर ब्यारी से थोड़ा उचाल जैसे मिले इंट्रि ले उइप प्रोपा रेसल इस तरह फाइप ट्रेड्स कर करना चाहिए जिस ब्रोकर में आप ट्रेड कर रहे हो उसकी टामीनल बहतेरीन होना चाहिए यह धन की टार्मीनल है मैं इसकालपिंग के लिए प्रेफर करता हूं आपको अगर एकाउंट करने लिंक इस इन डिस्किप्शन और फिमेल कस्टोमां के लिए ऑनली 10 रुपिस प मिलते हैं नेक्ट सेसिन हो